आप सबको मेरा नमस्ते। आ, ये सेशन में मैं आपको डब्ल्यूएचओ के जो वृद्धि चार्ट है आ, उसके बारे में थोड़ा सिखाने वाली हूँ। ये वृद्धि चार्ट जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इससे हमें पता चले चलेगा कि हमारे बच्चे कैसे आ, उनकी कैसे वृद्धि होनी चाहिए। तो आ, बहुत सारे अलग अलग ग्रोथ चार्ट है डब्ल्यूएचओ के हैं। यहाँ पे आप, आप देख रहे हैं कि यहाँ पे डब्ल्यूएचओ का ग्रोथ चार्ट ये है। ये जो ग्रोथ चार्ट है ये है उम्र के हिसाब से बच्चे का वज़न बढ़ना। ये ये ब्लू कलर का चार्ट है, नीले रंग का चार्ट है, तो ये बच्चों का है, लड़कों का ग्रोथ चार्ट है। यहाँ पे जन्म से लेके दो साल तक के बच्चे का ये ग्रोथ चार्ट है, परसेंटाइल ग्रोथ चार्ट है। ये देखिए यहाँ पे जो है ये है आपकी क्ष रेखा, एक्स लाइन, ठीक है, और ये है आपकी वाई लाइन, ठीक है। और ये जो क्ष लाइन है, एक्स लाइन है, यहाँ पे बच्चे की उम्र है, ठीक है। तो यहाँ पे है जन्म, आपको यहाँ पे जन्म तारीख लिखनी है, फिर ये एक महीना, दो महीना, तीन महीना, चार महीना, यहाँ पे देखिए एक साल है, ठीक है। तो ये हर जो लाइन है वो एक एक महीने की लाइन है। और ये जो ग्रोथ चार्ट है आपका दो साल तक के बच्चे का ग्रोथ चार्ट है, ये वृद्धि चार्ट है दो साल के, ज़ीरो टू दो साल के बच्चे के लिए, ठीक है। और जो वाई लाइन है यहाँ पे वजन लिखा हुआ है, तो वजन जो हॉरिजॉन्टल लाइन है, जो आपकी जो सीधी लाइन है वो है दो, दो किलो से चालू हो रही है, दो किलो, तीन किलो, चार किलो, पाँच किलो, छः किलो, ठीक है। तो इसी तरह वो हॉरिजॉन्टल लाइन वजन के हिसाब से चालू हो रही है। आपके यहाँ पे पांच लाइन है, ठीक है। आप देख रहे हैं अलग-अलग कलर की लाइन है। बीच वाली लाइन है वो है पचास टका, मतलब पचास टका जो एवरेज जो सरेराश बच्चे होते हैं वो पचास टका बच्चे आपके ये लाइन के लगभग ऊपर होने चाहिए, ठीक है। पंद्रह टका बच्चा, ये देखिए आप यहाँ पे लिखा है पंद्रह टका बच्चे, पंद्रह, फिफ्टीन, फिफ्टीन परसेंटाइल, फिफ्टीन परसेंटाइल मतलब पंद्रह टका बच्चे ये लाइन के नीचे होंगे, पंद्रह टका बच्चे, एटी फाइव परसेंट मतलब पचासी टका बच्चे ये लाइन के ऊपर होंगे, ठीक है। आ, वैसे ही यहाँ पे थर्ड परसेंटाइल लिखा है मतलब तीन टका, तो तीन टका बच्चे ये लाइन के नीचे होंगे और नाइन्टी सेवन परसेंट, सत्तानवे टका बच्चे ये जो लाल लाइन है उसके ऊपर होने चाहिए, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे जो ऊपर यहाँ पे लिखा है एटी फिफ्थ परसेंटाइल, मतलब पचासी टका बच्चे आपके ऑरेंज लाइन पे होंगे और सॉरी पचासी टका बच्चे हैं वो ये ऑरेंज लाइन के नीचे होंगे और पंद्रह टका बच्चे इसके ऊपर होंगे, ठीक है। और 97 परसेंटाइल मतलब तीन टका बच्चे ये लाल लाइन के ऊपर होंगे और सत्तानवे टका बच्चे ये लाल लाइन के नीचे होंगे। अभी ये जो ग्रोथ चार्ट है वो बहुत दो हज़ार सिक्स में ये ग्रोथ चार्ट लागू हुआ है। लगभग छः कंट्री में ये इसकी स्टडी हुई थी और उन्होंने दिखाया कि जो बच्चा माँ का दूध पी रहा है, जो बच्चे को पूरे वैक्सीनेशन मिले हैं और जो बच्चे को अच्छा हाइजीन है, you know wash कर रहे हैं, मतलब अच्छा उनका हाइजीन है, तो वो बच्चे लगभग पाँच साल तक बिल्कुल सिमिलरली ग्रो हो रहे थे, ठीक है। तो उसका मतलब ये है कि अगर आपने it doesn't matter कि बच्चा अमेरिका से आया है या बच्चा ओमान से आया हुआ है या इंडिया से आया हुआ है, कहीं कहीं से भी आया हो, लेकिन अगर तीन चीज़ हम लोगों ने ध्यान में रखी, ठीक है, एक तो है माँ का दूध, ठीक है, दूसरा है वैक्सीनेशन, मतलब सब पूरे वैक्सीन मिले हुए बच्चे को, पूरे टीके मिले हुए हैं, और तीसरा है अगर आ, सही तरह से बच्चे को आ, उसकी देखभाल रखी हो, हाइजीन अच्छा हो, you know कुछ गंदा ना हो, मतलब ज़्यादा बीमारी नहीं हो बच्चों को, तो वो सारे बच्चे हैं वो एक ही तरह ग्रो हो रहे हैं, ठीक है। उनका पूरा स्टैंडर्ड यहाँ पे दिया गया है। तो हम लोग अभी भारत में यही डब्ल्यू एच ओ का ग्रोथ चार्ट इस्तेमाल कर रहे हैं, तो आपको ये कैसे ग्रोथ चार्ट यूज़ इस्तेमाल करना ये जानना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो ये तो देखिए आपने यहाँ पे आ, आपको यहाँ पे जन्म तारीख लिखनी है। अगर आप देखेंगे कि एवरेज बच्चे का वज़न जन्म तारीख जन्मदिन पे कितना होना चाहिए, तो अगर आपने ये हरे लाइन पे गए, देखिए यहाँ ये हरे लाइन मतलब पचास टका एवरेज बच्चे ये लाइन पे होने चाहिए, तो जन्म के टाइम में आपके जो लड़के हैं उनका एवरेज वज़न होना चाहिए 3.3 किलोग्राम। देखिए तो ये जो 3.3 किलोग्राम जो वज़न है वो जन्म के टाइम पे बच्चे का वज़न होना चाहिए, ठीक है। अभी आप देखेंगे कि एक महीने में बच्चे का वज़न एवरेज कितना बढ़ना चाहिए, तो यहाँ पे अगर आप हरे लाइन पे जाएंगे तो आपको यहाँ पे पता चलेगा कि ये बच्चे का वज़न अभी एक महीने पे हुआ है 4.4 किलो। देखिए ये जो 4 किलो है, आ, ये मैं बताना चाहती हूँ कि 4 किलो और 5 किलो के बीच में there are चार लाइन है, ठीक है। तो हर एक लाइन है वो लगभग 200 ग्राम की है, ठीक है। हर एक लाइन है जो 200 ग्राम की, ये 4 किलो 200, 4 किलो 400, 4 किलो 600, 4 किलो 800 और फिर 5 किलो। तो ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है ये उसमें ये हर एक एक लाइन 200-200 ग्राम की है।
और ये जो वर्टिकल लाइन है, ये जो वर्टिकल लाइन है वो लगभग हर महीने महीने पे वो चेंज होती है, ठीक है। तो ये है, तो आपने देखा कि जैसे एवरेज बच्चा है आपका लड़का, उसका वज़न जन्म के टाइम में 3.3 किलो होना चाहिए और एक महीने में उसका वज़न बढ़ा है 4.4। मतलब उसका मतलब है कि एक महीने में उसका वज़न बढ़ा है एक किलो सौ ग्राम, ठीक है। ये एक किलो सौ ग्राम एक महीने में बढ़ा है तो लगभग दिन का वज़न कितना बढ़ना चाहिए वो आपको पता चलेगा कि दिन का वज़न अगर एक किलो सौ ग्राम महीने का बढ़ा है तो तीस दिन में आ, आ, कितना बढ़ा है, तीस दिन में एक किलो एक सौ ग्राम बढ़ा है। और इसी हिसाब से अगर आप दिन का गिनेंगे गिनेंगे तो डेफिनेटली ज़्यादा वज़न बढ़ना चाहिए, लगभग thirty four to thirty five gram, ठीक है, मतलब पैंतीस ग्राम जितना बढ़ना चाहिए। अगर आपका बच्चे का वज़न तीस ग्राम से कम बढ़ रहा है मतलब वो बच्चा अभी नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो आपको वो बच्चे को नीचे नहीं लाना है, उसको अगर छोटा बच्चा पैदा हो तो उसका वज़न एक किलो सौ ग्राम से भी ज़्यादा बढ़ना चाहिए, क्योंकि हम लोग को उसको ग्रोथ कैचअप करना है, ग्रोथ फॉल्टरिंग नहीं करना है, ठीक है। तो आपको ये बिल्कुल ध्यान में रखना है कि महीने you know हर महीने बच्चे का वज़न पहले तीन महीने आप देखिए कितना वज़न बढ़ता है। देखिए आपने बिल्कुल सवा तीन किलो से लेके तीन महीने में वो सवा छः किलो का हो जाता है, छः किलो चार सौ ग्राम, सवा छः किलो से भी ज़्यादा, राइट, ऑलमोस्ट साढ़े छः किलो का हो जाता है। तो ये बच्चा डबल उसका वज़न हो जाता है। अगर बच्चे का वज़न जन्म के टाइम में एवरेज हुआ तो डबल उसका तीन महीने में होता है। हम लोग को बहुत बार कहा कहा गया है कि बच्चे का वज़न पाँच महीने पे डबल होता है या छः महीने पे डबल होता है या एक साल में ट्रिपल होता है। ये हमारे भारत में लागू नहीं होता है क्योंकि हमारे भारत में बच्चे बहुत कमज़ोर पैदा होते हैं, ठीक है। एवरेज वज़न लगभग दो किलो सात सौ ग्राम होता है और आपको मालूम है कि हमारे आप जहाँ जो एरिया में काम करें वहाँ पे ढाई किलो का बच्चा बहुत मुश्किल से होता है। बहुत टाइम ऑफ कोर्स दो किलो सात सौ ग्राम होता है, लेकिन एवरेज हमारे बच्चे का वज़न ज़्यादा नहीं होता है। तो वो बच्चे को ऊपर लाने के लिए हम लोग को उसको ऊपर ज़्यादा वज़न उसका माँ के दूध से बढ़ाना है, उसको पतला नहीं करना है, ठीक है। तो आपको ये हरा जो जो हरी लाइन है वो हिसाब से आपको उसका मिनिमम वज़न बढ़ाना है, ठीक है। अगर वो मिनिमम हिसाब से उसका वज़न नहीं बढ़ा तो वो बच्चा बिल्कुल कमज़ोर होके वो लाल लाइन पे आगे जा आ जाएगा। एक बार वो लाल लाइन के नीचे चला गया तो उसका फिर वो M U W, S U W वो सब चालू हो जाएगा, ठीक है। तो आपको ध्यान में रहे कि आपका हर बच्चा ऊपर की मतलब पेड़ की तरह ऊपर बढ़ना चाहिए, नीचे नहीं, नहीं, नीचे नहीं आना चाहिए, ठीक है। अभी आप देखिए कि दो महीने में कि ये बच्चे का वज़न एवरेज कितना होता है, लगभग पाँच किलो और छः सौ ग्राम। तो अगेन आपने देखा कि चार पॉइंट चार किलो जो बढ़ा था एक महीने में, वो अभी एक किलो दो सौ ग्राम बढ़ के बच्चे का वज़न दो महीने में वज़न हो गया क्या पाँच किलो छः सौ ग्राम, ठीक है। तो इसी तरह अभी जैसे आप बच्चा बढ़ेगा थोड़ा थोड़ा करके उसका वज़न धीरे धीरे अभी कम होगा। तो अगर आपको किसी का भी वज़न बढ़ाना है, कोई भी बच्चे का वज़न बढ़ाना है, तो आपको पहले दो तीन महीना बहुत ध्यान में रखना है, क्योंकि अगर माँ को आ गया कैसे दूध पिलाना, पीछे का दूध कैसे देना है, कैसे जांचना है पीछे का दूध मिला कि नहीं, ये सब अगर माँ को पहले एक दो महीने में आ गया तो आपका बच्चा बिल्कुल बहुत ही मोटा you know chubby होगा, हेल्दी होगा, बिल्कुल ग्रोथ फॉल्टरिंग नहीं होगा, ठीक है। तो आपको ये बहुत जानना ज़रूरी है। ये भी यहाँ पे लिखा हुआ है कि तीन महीने में बच्चे का वज़न कितना होना चाहिए, लगभग एवरेज वज़न लगभग सवा छः किलो का होना चाहिए, ठीक है। सवा छः किलो you know तीन महीने में। और ये जो एक साल में वज़न, छः महीने पे वज़न कितना होना चाहिए, तो छः महीने में आपने देखा है यहाँ पे एवरेज वज़न लगभग आठ किलो का होना चाहिए। तो ध्यान में रहे कि आपका बच्चा अगर छः महीने का है तो एवरेज वज़न लगभग आठ किलो का होना चाहिए। एक साल में वज़न कितना होना चाहिए, तो एक साल में वज़न लगभग साढ़े नौ किलो जितना होना चाहिए वज़न, ठीक है। तो यहाँ पे दिखाया हुआ है नेक नौ किलो you know almost छः सौ ग्राम है, ठीक है। अगर ज़्यादा बढ़ा तो बहुत अच्छा है, लाइक नौ, साढ़े नौ, दस किलो का हो गया तो आपकी सारी मुश्किलें ही ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। और दो साल में आप देखेंगे कि एवरेज वज़न जो है सरेराश लगभग बारह किलो और दो सौ ग्राम है, ठीक है। तो लड़कों का वज़न बारह किलो दो सौ ग्राम दो किलो दो साल में होना चाहिए, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका उम्र के हिसाब से वज़न। ये ध्यान में रहे कि आ, मेरा एवरेज जो मैं हमारे प्रोजेक्ट में हम लोग एवरेज हमारा बहुत हम लोग ज़्यादा you know we we try to aim, हमारा जो टारगेट है हम लोग ज़्यादा रखते हैं, क्योंकि जो एरिया में मैं काम करती हूँ अर्बन स्लम है, रूरल एरिया है, ट्राइबल एरियाज़ में बच्चे लोग बहुत कमज़ोर पैदा होते हैं। तो मेरा ध्येय है कि हर बच्चा लगभग पहले दो महीने में चालीस चालीस ग्राम बढ़े दिन का, you know, और बढ़ता है, बिल्कुल बढ़ता है अगर आप बहुत फोकस करेंगे आपके you know breast feeding पे तो बिल्कुल बढ़ेगा। तो उसको आपको छः महीने तो ऑफ कोर्स सिर्फ माँ का दूध होना चाहिए, लेकिन छः महीने पे भी फिर वज़न कम नहीं होना चाहिए, क्योंकि बहुत बार हम लोगों ने देखा है कि आपका बच्चा आराम से आठ नौ किलो का तो हो जाएगा छः महीने पे, लेकिन छः महीने पे अगर आपने ध्यान नहीं दिया तो ये बच्चा फिर उसका वज़न नहीं बढ़ेगा। तो वो जैसे मैंने आपको ट्यूटोरियल में दिखाया गया है कि आ, कौन सा खाना चालू करना है, कितना चालू करना है, वो जो पाउडर रेसिपीज़ बनाए हुए हैं you know, तो वो आपको माँ को सिखाने हैं। तो ये सारा मैं आपको एल ए पी जो लर्निंग एक्शन प्रोटोकॉल जो बारहवें हफ्ते में मैंने सिखाया है उसमें ये वापस मैं बताऊंगी। लेकिन ध्यान रहे कि पहले एक साल बहुत ही ध्यान रखना है, प्रेगनेंसी में तो रखना ही है, लेकिन माँ का दूध कैसे देना है, इफ़ेक्टिवनेस पे ज़्यादा फोकस करना है और छः महीने के बाद आ, क्या खाना देना है, आ, कौन सा खाना देना है, उस पर भी बहुत फोकस करना है, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका वेट फॉर एज बॉयज़ का चार्ट। अभी मैं आपको weight for age length for age जो है बच्चे की लंबाई, तो वो लंबाई जो है उम्र के हिसाब से लड़कों की लंबाई कितनी होनी चाहिए उस पर मैं फोकस करूँगी। तो ये अगेन आपका डब्ल्यू एच ओ ग्रोथ चार्ट है, ठीक है। ये जो क्ष लाइन है वो है जन्म से लेके दो साल तक, और ये जो वाई लाइन है, ये लाइन वो है लेंथ, मतलब उसकी ऊंचाई, तो 45 सेंटीमीटर से यहाँ से चालू किया हुआ है। हर एक जो छोटी छोटी लाइन है वो एक एक सेंटीमीटर की है, ठीक है। और ये जो बड़ी लाइन है वो हर पाँच सेंटीमीटर पे बड़ी लाइन आती है, तो 45 से 50, 50 से 55, 55 से 60, 60 से पैंसठ, पैंसठ से 70, तो वैसे इसी तरह वो हर एक जो डार्क लाइन है वो पाँच पाँच सेंटीमीटर पे आ रही है, और वो जो लाइट लाइन है वो है जो रेखा है बहुत जो छोटी रेखा है वो एक एक सेंटीमीटर पे बढ़ रही है, ठीक है। तो वो आपको ध्यान में रखना है। और यहाँ पे जो जो खड़ी लाइन है वो हर एक महीने पे आ रही है, ठीक है। तो हर महीने महीने पे वो एक एक खड़ी लाइन आपको दिखाई दे रही है, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका लेंथ फॉर एज चार्ट। अभी देखिए यहाँ पे भी पांच लाइन है, आप देखेंगे यहाँ पे लिखा है पचास टका, पंद्रह टका, तीन टका, पचासी टका और नाइन्टी सेवन परसेंटाइल, ठीक है, सत्तानवे टका। तो ये है आपके कि आपके बच्चे कितने लंबे एवरेज होने चाहिए, तो ये आ, आ, उसकी मतलब ये दिखाया गया है। तो देखिए जब भी बच्चा जन्मता है, ये आपका लड़का है, जन्म के टाइम में एवरेज जो ये हरी लाइन है, हरी लाइन यहाँ पे पचास टका पे वो चालू हो रही है, मतलब आपका जो लड़का है एवरेज उसका लंबाई, उसकी लंबाई पचास टका, पचास सेंटीमीटर होनी चाहिए, ठीक है। अगर उससे कम हुई, मतलब पंद्रह टका जो बच्चे हैं ये लाइन पे आएंगे, ठीक है, पंद्रह टका बच्चे। और ये जो थर्ड परसेंटाइल है, मतलब तीन टका बच्चे ये लाइन पैंतालीस, पैंतालीस sorry forty six point five centimetre है, आ, उसके ऊपर, मतलब वो लाइन के ऊपर या तो उसके वो लाइन के नीचे, ठीक है। तो ये जो है आ, हमारे बच्चे बहुत सारे हैं वो नाटे पैदा हो रहे हैं। क्यों नाटे पैदा हो रहे हैं? क्योंकि हमारी मदर्स है उनको भी मालन्यूट्रिशन हुआ है, तो प्रेगनेंसी में उनको खाना ठीक तरह से नहीं मिला है, पहले से उनको जब भी वो बच्ची थी या लड़की मदर्स बच्चियाँ थी तभी उनसे खाना, उनको खाना नहीं मिला है ठीक तरह से, जो प्रोटीन युक्त खाना है, ठीक है। तो इसीलिए हमारे बच्चे भी नाटे पैदा हो रहे हैं। लेकिन हम लोग अगर उस बच्चे का माँ के दूध के द्वारा अगर सही तरह से उसका वज़न बढ़ाएंगे तो बच्चे की लंबाई भी बढ़ेगी, बच्चा लंबा भी होगा और उसके हिसाब से उसका आईक्यू भी बहुत अच्छा बढ़ेगा, ठीक है। तो आपको ये ध्यान में रखना है कि कैसे बच्चे को उसकी उम्र के हिसाब से उसकी लंबाई उसकी होनी चाहिए, ठीक है। तो देखिए आपकी पहले महीने में उसकी 50 सेंटीमीटर से लेके लगभग पंचावन सेंटीमीटर उसकी हाइट होती है, लगभग एक सेंटीमीटर से भी ज़्यादा वो हर हफ्ते बढ़ता है, ठीक है। तो आपको ध्यान में रहे कि अगर बच्चे का वज़न बढ़ेगा तो लंबाई तो उसकी बढ़नी ही है। तो आपको पहले लंबा लंबाई के लंबाई पे इतना फोकस नहीं करना है, आपको उसके वज़न पे फोकस करना है। तो एल ए पी कार्ड जो मैंने आपको सिखाया, मैंने सिखाया है बारहवें हफ्ते में, तो वो L A P learning action protocol है। तो उसमें भी मैंने बहुत सारा फोकस वज़न पे रखा है, क्योंकि अगर वज़न बढ़ेगा तो बच्चे की लंबाई बढ़नी है, लेकिन ये ध्यान में रहे कि बच्चे का वज़न माँ के दूध से बढ़ना चाहिए, नहीं कि उसके you know बाहर के दूध से या फार्मूला से नहीं वज़न बढ़ना चाहिए, क्योंकि उसको फिर आगे जाके बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन होंगे। इन्फेक्शन तो होना ही है बच्चे को, जुलाब होगा, न्यूमोनिया होगा, लेकिन आगे जाके blood pressure, diabetes, heart attack आने के चांस बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो ये हो गया आपकी लंबाई का चार्ट। देखिए छः महीने पे बच्चे की एवरेज लंबाई लगभग sixty seven point five centimetre है यहाँ पे, ठीक है, सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव। एक साल की बच्चे की लंबाई लगभग छिहत्तर, सेवेंटी सिक्स सेंटीमीटर है, ठीक है। तो और दूसरे साल में उसकी लंबाई है लगभग एटी एटी एट सेंटीमीटर, ठीक है, अट्ठासी सेंटीमीटर उसकी लंबाई है। तो वो आपको ध्यान में रखना है कि एवरेज पे ध्यान रखो, आप पहले लास्ट लाइन पे ध्यान मत रखो, ठीक है। अनफॉर्चुनेटली क्या हो रहा है कि सारे जो आ, हमारे हेल्थ केयर वर्कर्स हैं, you know, वो पूरे लास्ट लाइन पे ध्यान रखते हैं कि बस लास्ट लाइन में बच्चा आ गया, बच्चा ठीक है। नहीं, हमारे बच्चे मिनिमम एवरेज होने चाहिए, एवरेज तो होना ही चाहिए। अगर लंबा होगा बच्चा तो आपका बच्चा अमिताभ बच्चन होगा, ठीक है। तो मतलब वो वज़न पे ध्यान रखिए पहले छः महीना, छः महीने के बाद आपको लंबाई पे ध्यान रखना है, क्योंकि अगर अब बच्चे को आपने ऐसा खाना दिया जो सिर्फ उसका वज़न बढ़ा है और लंबाई नहीं बढ़ा बढ़ा रही है, उसका मतलब उसको सिर्फ कार्बोहाइड्रेट मिल रहा है, उसको सिर्फ you know चावल मिल रहा है, पतली दाल मिल रही है, you know आलू मिल रहा है, शक्कर मिल रही है, गुड़ मिल रहा है। लंबाई के लिए उसको प्रोटीन चाहिए, लंबाई के लिए उसको अच्छी चर्बी चाहिए, लंबाई के लिए उसको टाइप टू वाला खाना चाहिए। टाइप टू वाला खाना प्रकार जो दो मैं सारा टाइम बताती रहती हूँ, मैग्नीशियम वाला खाना चाहिए, potassium, zinc, you know sulphur, तो वैसे खाना जैसे अभी मैंने न्यूट्रिशन चार्ट में भी आपको मैं सिखाया, मैंने सिखाया है, बारहवें हफ्ते में वो आएगा। तो क्या-क्या खाना देना है वो बच्चों को, मदर को, तो उसकी लंबाई बढ़े, ठीक है। पहले छः महीना वजन, छः महीने के बाद लंबाई, ठीक है। तो पहले छः महीना वजन पे फोकस करो, छः महीने के बाद लंबाई पे फोकस करो, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका लड़कों का चार्ट। अभी देखते हैं कि लड़की का चार्ट कैसा होना चाहिए।
ये है आपका लड़कियों का चार्ट, ठीक है। तो ये भी डब्ल्यू एच ओ ग्रोथ चार्ट ही है। सिमिलरली जैसे मैंने बताया था, यहाँ पे आ, महीने और आ, साल लिखा गया है और यहाँ पे है वज़न, किलोग्राम में वज़न है, ठीक है। आ, बिल्कुल जैसे लड़कों का हम लोगों ने प्लॉट किया वैसे ही आपको लड़की का भी प्लॉट करना है। देखिए यहाँ पे जन्म के टाइम में लड़की का वज़न लगभग तीन किलो दो सौ ग्राम है एवरेज, तीन किलो दो सौ ग्राम, ठीक है। तो आपको वो ध्यान में रखना है। और आ, आ, पहले महीने में लड़की का वज़न एवरेज लगभग यहाँ पे एवरेज करते हैं, ठीक है। आ, ये है चार किलो और सौ ग्राम, दो सौ ग्राम, ठीक है। तो तीन किलो दो सौ ग्राम से लेके चार किलो दो सौ ग्राम, मतलब लड़की का वज़न पहले महीने में एक किलो बढ़ता है, ठीक है। एक किलो मतलब मिनिमम आपको तैंतीस ग्राम दिन का बढ़ना चाहिए, तभी जाके वो हरे लाइन पे बच्ची रहेगी, वरना वो धीरे धीरे करके नीचे आ जाएगी। देखिए आपने अगर बच्चे का वज़न सिर्फ 500 ग्राम बढ़ाया, सिर्फ 500 ग्राम, तो 500 ग्राम तो देखिए अगर सपोज़ आपकी बच्ची नॉर्मल भी पैदा हुई, अच्छी वज़न की पैदा हुई, तीन किलो दो सौ ग्राम की पैदा हुई, तो, तो तीन महीने में बच्ची का वज़न नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो तीन किलो जो दो सौ ग्राम है, अगर 500 ग्राम बढ़ा है तो तीन किलो सात सौ ग्राम हो गया, तो पहले महीने में हो गया तीन किलो सात सौ ग्राम। तो देखिए यहाँ पे ऑलरेडी आ गई बच्ची, ठीक है, नीचे हरे you know orange line पे आ गई है। तीन किलो सात सौ ग्राम से वापस पाँच सौ ग्राम बढ़ाया तो चार किलो दो सौ ग्राम, तो वापस ये चार किलो और दो सौ ग्राम, देखिए देखिए वापस वो नीचे आ गई और वापस आपने सिर्फ उसका पाँच सौ ग्राम बढ़ाया तो वो ऑलरेडी वो नीचे आ गई। सिमिलरली बच्चों में भी ऐसा होगा, आपको पाँच सौ ग्राम जो आप हमेशा बताते रहते हैं मुझे फील्ड में कि बच्चे का वज़न 500 ग्राम महीने में बढ़ना चाहिए, वो बिल्कुल गलत है, ठीक है। आपको ध्यान में रखना है, अगर बच्चा 500 ग्राम सिर्फ आपने 500 ग्राम बढ़ाया तो आपका नॉर्मल जो एवरेज बच्चा है वो भी नीचे आ जाएगा, लाल लाइन के नीचे आ गया, ठीक है। तो प्लीज़ आप 500 ग्राम जो है वो वो आप अभी मत, डोंट टॉक अबाउट 500 ग्राम। बच्चे का वज़न मिनिमम सौ you know एक किलो जितना बढ़ना चाहिए, एक किलो दो सौ ग्राम। कभी कभी हमारे बच्चों का वज़न एक किलो पाँच सौ ग्राम भी बढ़ता है, डेढ़ डेढ़ किलो बढ़ता है महीने का, ठीक है। वैसे ही बच्चे का वज़न बढ़ाओ। और कैसे बढ़ाना है आपने जैसे मैंने पैंतालीस पॉइंट बिंदु बताए, वो ध्यान में लेके आपको वैसे वज़न बढ़ाना है, ठीक है। आ, और देखिए तीन महीने में कि आपकी जो लड़की है उसका वज़न एवरेज लगभग छः किलो का है, ठीक है, पाँच किलो आठ सौ ग्राम। वही बच्ची का छः महीने पे उसका वज़न है लगभग सात सात किलो तीन सौ ग्राम, ठीक है। तो लड़की का वज़न थोड़ा लड़कों से कम है, लेकिन हम लोगों ने देखा है फिल्म में कि लड़कियों को भी ठीक तरह से अगर दूध पिलाना सिखाया, अगर माँ है, माँ को आ गया कि लड़की को कैसे वो अटैच करना है, कैसे लैच करना है, कैसे वो पैंतालीस बिंदु ध्यान में रखने हैं, तो लड़कियों का भी वज़न लड़कों की तरह ही बहुत अच्छा बढ़ता है, ठीक है। वो लड़की लड़कों की तरह लंबी चौड़ी होती है, तो वो आपको ध्यान में रखना है, ठीक है।
ये एक साल की लड़की का एवरेज वज़न है लगभग नौ किलो। वहाँ पे आपने देखा कि लगभग साढ़े नौ किलो था लड़कों का। यहाँ पे एक एक साल में लड़की का वज़न लगभग नौ किलो का होता है एवरेज, ठीक है। और ये दो साल की बच्ची है, लगभग ग्यारह किलो चार सौ ग्राम की है, साढ़े ग्यारह किलो। तो साढ़े ग्यारह किलो लड़की और बारह किलो सौ ग्राम थे आपके लड़के लोग, ठीक है। तो वो ज़रा आपको ध्यान में रखना है कि साढ़े ग्यारह किलो की लड़की दो साल में होनी चाहिए। अभी आपने देखा कि एक साल के बाद बच्चे का वज़न इतना नहीं बढ़ता है। देखिए आपने एक साल में लड़की का वज़न नौ किलो था, दो साल में ग्यारह किलो चार सौ ग्राम, मतलब सिर्फ दो ढाई किलो ही बढ़ा है, ज़्यादा you know ज़्यादा नहीं बढ़ा है, ठीक है। ढाई किलो तो आपका पहले ही दो ढाई महीने में बढ़ गया था, राइट, दो ढाई किलो। तो वो आपको ध्यान में रखना है कि जितना वज़न आप पहले दो तीन महीने में बढ़ाएंगे उतना वज़न आप you know एक साल छः महीने एक साल के बाद नहीं बढ़ा सकेंगे। बहुत ही बहुत ही महत्वपूर्ण ये पॉइंट है आपका, ठीक है। तो अगर बच्चे को लंबा बनाना है तो पहले दो तीन महीना आप ट्राई फोकस कीजिए, ठीक है। और वो तो फोकस करना है, लेकिन छः महीने पे क्या खाना देना है तो उस पर भी बहुत फोकस होना चाहिए, क्योंकि अगर उस पर फोकस नहीं किया तो बच्चे का वज़न कम हो जाएगा, जैसे वज़न कम होगा उसकी ऊंचाई भी कम हो जाएगी, ठीक है। ठीक है, ये है लेंथ फॉर एज, ये है लड़कियों का वज लंबाई है। तो अगेन सिमिलरली जन्म के टाइम में एवरेज लड़कियों की लंबाई लगभग फोर्टी नाइन सेंटीमीटर होती है, फोर्टी नाइन, ठीक है। और धीरे धीरे उसकी हाइट बढ़ती है। तीन महीने में उसकी हाइट होती है लगभग साठ सेंटीमीटर, छः महीने में उसकी हाइट होती है लगभग छियासठ सेंटीमीटर, सिक्सटी सिक्स सेंटीमीटर, और एक साल में उसकी हाइट होती है एवरेज लगभग सेवेंटी फोर सेंटीमीटर। यहाँ पे देखिए सेवेंटी फोर है ना, तो एवरेज हाइट एक साल की लड़कियों की सेवेंटी फोर सेंटीमीटर होती है। और दो साल में ये लड़कियों की जो एवरेज हाइट होती है लगभग eighty six point five centimetre, ठीक है। ये हर ए, एक एक लाइन एक एक सेंटीमीटर के बराबर है, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका लंबाई, लड़कों की लड़कियों की लंबाई कैसे होनी चाहिए। जैसे मैंने पहले बताया, अगर बच्चे की लड़कियों की वज़न अगर लड़कियों का लड़कों की तरफ बढ़ेगा तो उनकी लंबाई भी लड़कों की तरह ही हमारे प्रोग्राम में बढ़ती है, ठीक है। तो you can definitely try it. एक वापस मैं थोड़ा सा मेरा एग्जांपल दे देती हूँ कि मेरी जो बच्ची है, she is about बीस साल की है और उसका उसकी हाइट है पाँच फुट आठ इंच, लगभग साढ़े आठ इंच, उसके पिताजी के समान है वो। आ, तो ये मुझे बताना है कि उसकी लंबाई पहले तीन महीने में बहुत अच्छी बढ़ी थी, ब्रेस्ट फीडिंग बहुत अच्छा गया था उसका, और फिर छः महीने पे भी वो बहुत अच्छा प्रोटीन वाला खाना खा रही थी, और फिर थोड़ी बड़ी हुई तो स्विमिंग एक्सरसाइज बहुत कर रही थी, वो प्रोटीन वाला बहुत अच्छा खा रही थी वो, you know दूध है, दही है you know अंडा खाती थी बहुत तो वो आपको प्रोटीन वाला खाना दालें उसको राजमा बहुत अच्छा लगता था राइट तो अगर हम लोग भी हमारे बच्चों को ठीक तरह से स्तनपान, सही टेक्निक से स्तनपान कराएँगे और छः महीने के बाद प्रोटीन वाला खाना देंगे तो आपके सारे बच्चे जो है सब आपके प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट में या प्रोग्राम में बहुत उसकी ऊंचाई बहुत बढ़ेगी बच्चों की। लड़की हो या लड़का हो डजेंट मैटर ठीक है? तो आपको लड़कियों को भी लंबा बनाना है you know पाँच आठ, पाँच नौ करना है। अभी हमारे भारत में जो लड़कियाँ हैं उन्नीस साल की, बहुत बहुत शॉर्ट है, सिर्फ पाँच फीट है एवरेज। वो पाँच फीट एवरेज हाइट फिर आपकी हमारी जो पूरी जो नई पीढ़ी है वो फिर नाटी हो जाएगी। हम लोग को नाटे नहीं करने बच्चे, हम लोग को लंबे करने हैं, ठीक है? तो प्लीज़ आप, आपके हाथ में है, ठीक है? दूध कैसे पिलाना माँ को सिखाना है, क्या खाना देना है, प्रेगनेंसी में क्या खाना देना है, वो सब आपको ध्यान में रखना है, ठीक है? तो ये तो हो गया आपका लेंथ फॉर एज चार्ट। तो यहाँ पे मैं समाप्त करती हूँ। आपको पता चला कि कैसे वो वेट और लेंथ, ये हमारे ये सेशन में हम लोग ये भी दिखाने वाले हैं कि कैसे बच्चे की लंबाई नापनी है, कैसे उसकी ऊंचाई नापनी है, कैसे उसका वज़न लेना है, सॉल्टर पे कैसे लेते हैं, वेइंग स्केल पे ले, कैसे लेते हैं, तो पूरा ये आ, दिखाने वाले हैं। Thank you so much.